तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है टोटल दो पार्ट में होगा, जहां पे वीडियो के सबसे पहले हिस्से में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से मालदीव के नए प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज़्ज़ू के तरफ से केवल मात्र भारत को मालदीव से बाहर निकालने को लेकर ही प्रयास नहीं किया जा रहा है, बल्कि साथ ही साथ टर्की और चाइना जैसे देशों को मालदीव में लाके बैठाने का प्रयास किया जा रहा है। जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे इंडियन ओशन के अंदर अपने ताकत को मजबूत करने के लिए भारत की तरफ से और एक कदम आगे बढ़ा दिया गया और किस तरीके से इंडिया का पहला indigenous aircraft carrier INS Vikrant को अब फुल्ली ऑपरेशनल क्लियरेंस दे दिया गया है। दोस्तों इन दोनों विषयों के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों हाल ही में भारत और मालदीव के बीच में क्या डिप्लोमेटिक टेंशन शुरू हुआ है इसके बारे में तो आप लोगों को बताने का आवश्यकता नहीं है। और दोस्तों ये टेंशन असल में तब से शुरू हुआ है जब से मालदीव के चुनाव के बाद चाइना के समर्थन वाले मोहम्मद मुइज़्ज़ू मालदीव के नए प्रेसिडेंट बने। बेसिकली दोस्तों मोहम्मद मुइज़्ज़ू मालदीव के प्रेसिडेंट बनने के बाद एक तरीके से उनके द्वारा भारत को लेकर घृणा दिखाया जा रहा है। हालांकि ये जो घृणा है ये उनके इलेक्शन कैंपेन के दरमियान भी साफ साफ झलक रहा था, पर एक बार मालदीव के प्रेसिडेंट बनने के बाद उनके तरफ से जो हरकत शुरू किया गया है वो संपूर्ण रूप से भारत विरोधी हरकत है और साफ साफ पता चल रहा है कि ये चाइना के ही श्रेय पे किया जा रहा है। दोस्तों चाइना के विजिट के बाद मोहम्मद मुइज़्ज़ू के तरफ से जहां पे भारत के आर्मी को मालदीव से हटाने को लेकर पंद्रह मार्च के डेडलाइन दिया गया है, तो दोस्तों वहीं पे इस दरमियान खबर आ रहा है कि भारत को मालदीव से हटा के मोहम्मद मुइज़्ज़ू मालदीव के अंदर चाइना और टर्की को लाने का तैयारी कर रहा है। हाल ही में दोस्तों कुछ मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि मोहम्मद मुइज़्ज़ू के तरफ से जो सबसे पहला फॉरेन विजिट मतलब टर्की का विजिट किया गया था, असल में उस दरमियान टर्की के साथ मालदीव के गवर्नमेंट के एक मिलिट्री डील के ऊपर हस्ताक्षर हुआ है। और दोस्तों ये डील maritime surveillance को मजबूत करने को लेके और ड्रोनों को खरीदने को लेके है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि मालदीव गवर्नमेंट करीब करीब सैंतीस मिलियन डॉलर या फिर कहे तो 569.8 मालदीवियन करेंसी के साथ एक डील को टर्की के साथ अंजाम देना चाहता है। और दोस्तों ये डील असल में बायरक्टर टीवी टू या फिर अन्य किसी टर्किश ड्रोन को लेके है। हालांकि दोस्तों अगर देखा जाए तो मालदीव को इस तरीके के ड्रोनों का आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी अगर मालदीव की तरफ से ऐसे ड्रोनों को खरीदा जा रहा है तो इसके पीछे असल मकसद टर्की जैसे देश के साथ घनिष्ठता बढ़ाना और भारत को चुनौती देना है। अब दोस्तों टर्की के विजिट के बाद मोहम्मद मुइज़्ज़ू के तरफ से दूसरे विजिट के रूप में चाइना का विजिट किया गया था और दोस्तों ये विजिट करीबन पांच दिन का था। और दोस्तों इस विजिट के बाद जब मोहम्मद मुइज़्ज़ू मालदीव रिटर्न आए तो उसके बाद उनके तरफ से भारत को लेकर कई तरीके के बयान दिया गया जो कि भारत विरोधी और चाइना के पक्ष में था। और इससे साफ साफ ये पता चल रहा था कि चाइना से मोहम्मद मुइज़्ज़ू को जरूर कुछ मिला होगा, जिसके बाद उनका लहजा इस तरीके का है। और दोस्तों इससे एक तरीके से यह भी साफ हो रहा है कि मोहम्मद मुइज़्ज़ू असल में भारत को मालदीव से हटा के वहां पे चाइना को बैठाना चाहते हैं, जिसके लिए शायद उन्हें चाइना से बहुत कुछ मिला होगा। पर उसके बाद ड्रोनों के एक्विजिशन का बात को जो कहा गया है वो असल में एक बहुत बड़ा बात है, क्योंकि एक तरफ जहाँ पे मालदीव के पास डिफेंस के बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इवन कहा जाए तो यहाँ पे हेल्थ सर्विसेज के लिए हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्ट तक नहीं है और वो सर्विसेज भारत की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है, तो दूसरे तरफ इन्हीं सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए जो भारत की तरफ से मिलिट्री पर्सनलों को डिप्लॉय किया गया, उन्हीं मिलिट्री पर्सनलों को विड्रॉल करने को लेकर कहा जा रहा है। और मालदीव अपने लोगों के बेसिक रिक्वायरमेंट मतलब हेल्थ केयर सर्विसेज के लिए हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्टों को ना खरीद के अनमैन एरियल व्हीकल खरीद रहा है, जो कि दर्शा रहा है कि ये मालदीव को और एक डेथ ट्रैप में फंसाने के तरफ बड़ा कदम है। और दोस्तों इस कदम को उठा के मालदीव को केवल मात्र डेथ ट्रैप में ही नहीं फंसाया जाएगा, बल्कि मालदीव को भारत विरोधी एक ऐसे कैंप के तरफ भी ढकेला जा रहा है जो कि आने वाले समय में भारत के लिए भी खतरा बनेगा और मालदीव के लोगों के लिए भी एक बड़ा खतरा बनेगा। और दोस्तों आप लोगों को बताने का आवश्यकता नहीं है कि जिस तरीके से चाइना भारत को स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के नीति के अंतर्गत घेरना चाहता है, उसमें चाइना के लिए मालदीव एक महत्वपूर्ण लोकेशन है। जबकि दूसरी तरफ अगर टर्की को देखा जाए तो टर्की भी कोई ऐसा देश नहीं है जो कि भारत का भला चाहता और हाल ही में टर्की के प्रेसिडेंट रसब तैयब अर्दोगान के द्वारा भारत विरोधी जो बयानबाजी किया गया है, इवन भारत के मदद के बावजूद यूनाइटेड नेशन में भारत के खिलाफ जो बातों को रखा गया वो भी दर्शाता है कि टर्की असल में एक ऐसे कैंप में है या फिर एक ऐसे कैंप को लीड कर रहा है जो कि संपूर्ण रूप से भारत विरोधी गतिविधियों से लिप्त है। अब दोस्तों टर्की का छाप अगर मालदीव में बढ़ेगा तो ऑब्वियसली वहां पे पाकिस्तान का भी छाप बढ़ेगा और आप लोगों को पता ही होगा कि पाकिस्तान ऐसा कोई मौका नहीं छोड़ता है जहां से कि भारत के खिलाफ गतिविधियों को अंजाम दिया जा सके, खास करके भारत के अंदर घुसपैठ और भारत के अंदर आतंकी गतिविधियों को बढ़ाया जा सके। और ऐसे में दोस्तों अगर मालदीव तक पाकिस्तान का पहुंच बढ़ जाता है तो वहां से भारत के लिए खतरा, खास करके आतंकी गतिविधियों को रिलेटेड खतरा और बढ़ सकता है। अब दोस्तों चलिए जानते हैं वीडियो का दूसरा हिस्सा, मतलब इंडियन नेवी का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब INS Vikrant के बारे में। दोस्तों हाल ही में कुछ मीडिया रिपोर्टों में इंडियन नेवी के चीफ एडमिरल आर हरिकुमार के एक बयान का हवाला देते हुए दावा किया जा रहा है कि indigenously build aircraft carrier INS Vikrant साल 2024 के अंत तक संपूर्ण रूप से ऑपरेशनलाइज हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि INS Vikrant असल में भारत की तरफ से निर्माण किया हुआ केवल मात्र पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर ही नहीं है, बल्कि ये असल में भारत के मार्वलस इंजीनियरिंग का एक सिंबल भी है और भारत की तरफ से बनाया गया सबसे बड़ा जहाज भी है। इस जहाज के निर्माण के बाद भारत जहां पे आत्मनिर्भर हो चुका है, तो वहीं पे दूसरी तरफ इसके बाद भारत की आवश्यकताओं को देखते हुए और एक इसी सेम क्लास के एयरक्राफ्ट कैरियर को निर्माण करने का भी तैयारी किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों अगर देखा जाए तो साल 2022 के अंत में इस एयरक्राफ्ट कैरियर को इंडियन नेवी को सौंपा गया था और इंडियन नेवी के तरफ से इस एयरक्राफ्ट कैरियर को हासिल करने के बाद कई तरीके के टेस्टिंग और ट्रायल को अंजाम दिया जा रहा था। तो वहीं पे अब ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है एक तरीके से संपूर्ण रूप से बन भी चुका है और इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल होने के लिए भी लगभग लगभग तैयार हो चुका है, लेकिन फिर भी कुछ समय का इंतजार करना पड़ेगा और शायद ये समय आने वाले कुछ महीनों का हो, जिसके बाद इसे इंडियन नेवी के बेड़े में फुल्ली ऑपरेशनलाइज करने के बाद आईएनएस विक्रमादित्य के जैसे इसे भी समुद्र में मतलब गहरे पानी में उतार दिया जाए। हालांकि दोस्तों फिलहाल INS Vikrant जिस कंडीशन में है उस कंडीशन में भी ये लड़ाई लड़ सकता है, लेकिन फिर भी कुछ ट्रायल और टेस्ट को कंप्लीट करना बाकी है और उसके बाद एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर संपूर्ण कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के जो एयर ग्रुप होता है उसे डिप्लॉय किया जाएगा। अब दोस्तों फिलहाल INS Vikrant एयरक्राफ्ट कैरियर को देखा जाए तो इसे मिग ट्वेंटी के सीरीज के एयरक्राफ्टों के साथ ही कमीशन किया गया है और हाल ही में इस एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर एलसीए नेवी मतलब तेजस एयरक्राफ्टों के नेवल वर्जन को भी सफलतापूर्वक उतार के और फिर वहां से टेक ऑफ करवा के भारत की तरफ से और एक बड़ा इतिहास रचा गया था। दोस्तों INS Vikrant एयरक्राफ्ट कैरियर को अगर देखा जाए तो साल 2004 में मतलब आज से दो दशक पहले इस एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने को लेकर ऑर्डर दिया गया था और रिपोर्ट के मुताबिक इस एयरक्राफ्ट कैरियर के जो निर्माण का काम है वो साल 2009 से शुरू हुआ। साल 2013 में मतलब निर्माण के काम शुरू होने के चार साल के बाद इसे लॉन्च कर दिया गया और लॉन्च के बाद एयरक्राफ्ट कैरियर को लेकर जो बाकी काम है उसे अंजाम देने के लिए काफी लंबा समय लगा और साल 2022 के जुलाई महीने में इसे एक्वायर करने के साथ साथ साल 2022 के ही सितंबर महीने में इसे इंडियन नेवी में कमीशन किया गया। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक INS Vikrant करीब करीब 45,000 टन के एक भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका लंबाई करीबन 262 मीटर मतलब 860 फीट है, जबकि इसका चौड़ाई करीबन 62 मीटर मतलब 203 फीट है। इसका हाइट करीबन 59 मीटर मतलब 194 फीट है और इसका ड्रॉट करीबन 8.4 मीटर मतलब 28 फीट है। इसका डेप्थ करीबन 25.6 मीटर मतलब 84 फीट है और दोस्तों इसमें करीबन 14 मंजिल या फिर कहे तो 14 डेक है। एयरक्राफ्ट कैरियर में पावर के लिए चार जनरल इलेक्ट्रिक के L M two five double zero gas turbine का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 88 मेगावाट है, जबकि इसके अलावा दो एल्सन के combine gas turbine and gas turbine gear box का इस्तेमाल किया गया है और इसमें दो शाफ्ट है, जिसके सहारे ये जो जहाज है ये थर्टी नॉट मतलब 56 किलोमीटर पर आवर के अधिकतम रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है और इकोनॉमिकल रफ्तार में इसका रेंज करीबन 8000 नॉटिकल माइल या फिर कहे तो 15000 किलोमीटर है। दोस्तों इस जहाज को ऑपरेट करने के लिए 196 ऑफिसर और 1449 सेलर्स का आवश्यकता होता है, जिनमें एयर क्रू भी शामिल है। और दोस्तों जहाज में इस्तेमाल होने वाले सेंसर्स को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक इसमें इजरायली कंपनी एल्टा के E L M two two four eight M F star active electronical scan array multifunctional radar, Selex के RAN forty L three D L band air surveillance radar का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम के रूप में इसमें डीआरडीओ के शक्ति इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट, जबकि इसके अलावा Kavach anti missile system, Marich anti torpedo defence system का इस्तेमाल किया गया है। हथियार के रूप में इसमें दो बत्तीस सेल के ऐसे वर्टिकल लॉन्चिंग सेल है, मतलब चौसठ ऐसे वर्टिकल लॉन्चिंग सेल है, जिसके सहारे बराक एट मतलब करीब करीब सौ किलोमीटर रेंज वाले सरफेस टू एयर मिसाइलों को दागा जा सकता है, जबकि इसके अलावा इसमें चार ओटाब्राडा 76 मिलीमीटर के डुअल पर्पस कैनन और चार A K six thirty close in weapon system इस्तेमाल हुआ है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक टोटल 36 एयरक्राफ्ट को कैरी कर सकता है, जिनमें फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट के रूप में Rafale M, MiG twenty nine K, L C A Tejas जैसे एयरक्राफ्ट है, जबकि इसके अलावा आने वाले समय में twin engine deck based fighter aircraft और एएमसीए के नेवल वर्जन को भी इसमें तैनात किया जा सकता है। और हेलीकॉप्टरों के रूप में ये Kamov K thirty one, H sixty four Apache, Prachand helicopter, M S sixty R helicopter और ध्रुव जैसे हेलीकॉप्टरों को कैरी करने का क्षमता रखता है। हालांकि अब तक अगर देखा जाए तो इस एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर तेजस, मिग ट्वेंटी नाइन और कामोव के थर्टी वन जैसे हेलीकॉप्टरों को ही तैनात किया गया है और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक भारत के खुद के ध्रुव जैसे हेलीकॉप्टरों का भी डिप्लॉयमेंट इन एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर हो चुका है।
दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि मालदीव की तरफ से भारत को निकाल के वहां पे अगर टर्की या चाइना जैसे देश को लाया जाता है तो ये भारत के लिए कितना बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट हो सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।